आज मैं बना रहे हूं सिंपल ब्रेड पुडिंग तो उसके लिए यहां पर देखे मैंने छे अंडे लिये हैं और यहां पर मैंने पाउ लिया हुआ है यहां पर लेकिन आप चाहो तो ब्रेड ले सकते हो तो ब्रेड लोगे तो six slices ब्रेड की लेना है आपने एक अंडे में ए पर-फौश्ण कि आची स्पून है पाउडर और वां व्यारaste में पाउडर तौश्ण के लिए सिनिमाद फंस ब्रीड गॉड़यर नहीं हैं हुद है दैल्चीन पाउडर और नंड में को वहós पताए हूँ हैं प्दsmoch काली नंड में को क्या बोलते हिंदी मैं और यहां पर मैंने 2 टी स्पून मक्षन लिया हुआ है तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें करना क्या है यह जो पाव है यह मैं इसमें डिप कर दोंगी ताकि यह जुक्दम है सॉफ्ट हो जाए और फिर इसके बाद में मैं अंडा और बाकी सारी चीजों को मैं डाल रही हूं और इसके अंदर यह वैनिला एसेंस डाल रही हूं लाइची पाउडर नटमेक्ट एंड सिनिमन पाउडर दाल रही हूं मैं और इसके अंदर मैं बटर भी टू टी स्पून मैंने बटर लिया हुआ है वह मैं डाल रही हूं और इसके अंदर यह जो पाव और यहां पर देखें मैंने पीस लेया है इसको और यहां मैंने एक टीन लिया है उसको मैंने ओईल से ग्रीस कर लिया है आप चाहो तो बटर से भी ग्रीस कर सकते हो इसके अंदर में यह पोर कर रही हूं अबिए मैं इसको यह कोकर है कोकर पर के अंदर मैं ने एक स्टैन रखा हुआ है और उसके अंदर में ये तीन को छेंज किया था विकास वह Ich qui ये कोकर में नहीं जा रहा था इसलिए तो अब भी इससे में क्या गरूंगी इसको मैं इसका लीट बन कर दोंगी और इसको मैं 20 मिनट तक स्लो फ्लेम पे कोक करूंगे और फिर इसकी वाल दर तो यहां पर देखिए यह एक घंटा हो गया था मुझे एक घंटा पकाने में लगा है और मैंने देखिए यह देखिए और मैंने इसको थंडा होने के लिए छोड़ दिया था एक घंटा मुझे और मैंने इसको पकाने के आपको दिखाँ नहीं